हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं अविश आनंद आप सभी का आपके अपने YouTube channel EXAMEXPRESS पे स्वागत करती हूँ। तो मुझे उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग की प्रिपरेशन, एग्ज़ाम आपका आ गया है तो आप लोग की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी, आप लोग एकदम मन लगा करके पढ़ रहे होंगे। यहाँ पे हम लोग एप्टीट्यूड कर रहे हैं, बाकी अदर सब्जेक्ट जैसे REASONING की क्लासेस आपके विक्रम सर ले रहे हैं, आप वो भी बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे। अगर देखो, अगर आपने नहीं देखा है तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट करो और REASONING की भी प्रैक्टिस करो, क्योंकि REASONING की भी आपके एग्जाम में बारह क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। तो अब बाकी हम लोग प्रैक्टिस यहाँ पे एप्टीट्यूड का कर ही रहे हैं और बाकी अदर क्लासेस आपकी मैम ले ही रखी हैं, तो आप लोगों ने वो तो मुझे उम्मीद है देख ही रखे होंगे आप लोग, ठीक है। तो बाकी जा कर के आप लोग प्रैक्टिस करो एग्ज़ाम की, और यहाँ पे हम लोग क्या एप्टीट्यूड की एग्ज़ाम की प्रैक्टिस करते हैं। जैसा भी क्वेश्चन आएगा आपके एग्ज़ाम में उसी के अकॉर्डिंग हम लोग क्या यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं। देखो मैंने क्या बोला था आपसे कि पेपर का देखो जैसे एक एसएससी हो गई, आपकी बैंकिंग हो गई, तो इनका पैटर्न ना क्या होता है, सेट होता ही, कई बार एग्जाम्स हो जाते हैं कि इनके पता होता है कि इतने टॉपिक से इसको ये क्वेश्चन आएंगे, इस इस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे, तो एक वेटेज पता होता है हर एक क्वेश्चंस का। लेकिन आपका जो ये अभी DFCCIL हो गया ना, उसका आपको बिल्कुल वेटेज नहीं पता। उन्होंने क्या दे रखा है, उन्होंने बस आपको टॉपिक दे रखा है, तो आपको उस टॉपिक से रिलेटेड हो सकता है क्या पता एक तो एक क्वेश्चन आए, क्या पता चार क्वेश्चन आ जाए एक टॉपिक का, है कि नहीं। और मुझे हम लोग जैसे ये चीज़ें हम लोग को बिल्कुल नहीं पता है कि क्या कितनी किस टॉपिक से आनी है। अब मान लो एग्जाम्पल कि क्या पता आपके एग्जाम में टाइम एंड डिस्टेंस का चार क्वेश्चन आ गया और बाकी मान लो टाइम एंड वर्क का एक भी क्वेश्चन नहीं आया, ठीक है। ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। हम ये लोग अभी से बिल्कुल अनुमान नहीं लगा सकते कि क्या आएगा, कितने क्वेश्चंस आएंगे। हाँ, एक प्रीवियस ईयर के पैटर्न को देख करके हम लोगों ने फॉलो करा है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो उसी पे हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं चीज़ें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका क्वेश्चन आ गया होगा एक, आप उसको ट्राई करो सॉल्व करने का। देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन में, पढ़ो एक बार। देखो जैसे ही क्वेश्चन आता है आप लोग ट्राई करा करो, ठीक है, क्योंकि जब तक आप लोग खुद से ट्राई नहीं करोगे तो कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि पेपर में देने आप ही को जाना है, आप ही करोगे सॉल्व, आपका पेपर दे, देने कोई दूसरा तो जाएगा नहीं। क्या कह रहा है देखो, a person divides the route of his journey into three equal parts and decided to travel the parts at the speed of 40 kilometre per hour, 30 kilometre per hour and 15 kilometre per hour respectively. What is the average speed during the whole journey? आपको दे रखा है कोई पर्सन है, बंदा है कोई, इक्वल पार्ट की जर्नी मतलब तय करता है, तो इक्वल पार्ट मतलब आपकी डिस्टेंस क्या है यहाँ पे, कांस्टेंट है, और दे रखा है स्पीड क्या दे रखा है, 40, 30 और 15। स्पीड क्या दे रखा है आपको, स्पीड क्या है तो 40, थर्टी और फिफ्टीन किलोमीटर पर आवर। ये किलोमीटर पर आवर आपकी क्या दे रखी है, स्पीड दे रखी है रिस्पेक्टिवली, ठीक है। अब आपसे पूछ रहा है कि एवरेज स्पीड क्या होगी, बताओ पूरे होल जर्नी की। एवरेज स्पीड हम लोग जानते क्या है, एवरेज स्पीड हम लोग क्या जानते हैं, तो भाई total distance travel, total distance travelled upon total time taken, upon total time taken. ये जो टोटल टाइम टेकन है ये क्या है, तो भाई ये जो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हैं उसी को आ, कितना टाइम लगा है टोटल टाइम ट्रैवल करने में, यही है। ये आपके एवरेज स्पीड का फॉर्मूला है, ये आपके हर एक जगह एप्लीकेबल है। क्या है आपके हर एक जगह एप्लीकेबल है। क्लियर ये चीज़। अब देखो यहाँ पे क्या है, स्पीड दे रखा हमें चालीस तीस पंद्रह, बोला इक्वल डिस्टेंस, ठीक है। डिस्टेंस हमें क्या करनी है, कांस्टेंट करनी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक डिस्टेंस वैल्यू, एक कांस्टेंट वैल्यू क्या करनी पड़ेगी, फिक्स करनी पड़ेगी, ठीक है। Total distance travelled upon total time taken. Distance हम क्या मानेंगे, डिस्टेंस हम क्या मानेंगे, चालीस तीस पंद्रह है, एक सौ बीस, एक सौ बीस मान लिया हमने, क्या है डिस्टेंस है, क्या एक सौ बीस डिस्टेंस है, चार तीन बारह, तीन चौके बारह, और ये कितने बार में कटेगा, आठ बार में। क्लियर ये चीज़। अब देखो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल, डिस्टेंस कितनी है, हमने मान ली ये क्या है, डिस्टेंस है, क्या ये हमारी डिस्टेंस है, तो एक सौ बीस, एक सौ बीस और तीन है, तीन बार में ट्रैवल कर रहे थे इंटू थ्री और अपन टोटल टाइम टेकन, चार तीन सात, सात सात चौदह एक पंद्रह, एक सौ, फिर ये कट जाएगा, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच से कर दो पंद्रह दस, पाँच चौके बीस, बराबर क्या आ जाएगा आपका twenty four kilometre per hour. अब देखो ये चीज़ ध्यान से देखना कि मैंने ये कहाँ से किया है, डिस्टेंस एक सौ बीस क्यों लिया। आपको क्या करना है, डिस्टेंस इक्वल मानना है, भाई बोला है ना क्वेश्चन में कि डिस्टेंस कांस्टेंट है, ठीक है, तो डिस्टेंस हर बार एक ट्रैवल कर रहा है, तो हमें कोई एक ऐसी वैल्यू डिस्टेंस मान लेनी पड़ेगी यहाँ पर कि ये जो चालीस स्पीड है, तीस और पंद्रह दे रखा है, तो उससे सबसे क्या हो वैल्यू कट जाए। क्यों कट जाए, इसलिए कट जाए क्योंकि यहाँ पे फ्रैक्शन वैल्यूज़ ना मिले हमें, यहाँ पे जो तीन चार और आठ है वो फ्रैक्शन वैल्यूज़ ना मिले। तो ये हमें फाइंड आउट कैसे करते हैं, तो हम क्या करते हैं, चालीस तीस पंद्रह की आपकी एलसीएम वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। चालीस तीस पंद्रह की एक सौ बीस क्या है आपकी एलसीएम वैल्यू है, ये आपकी क्या है एलसीएम वैल्यू है, ठीक है। तो हमने मान ली क्या एलसीएम वैल्यू इन चालीस तीस और पंद्रह जो स्पीड दे रखा है उसका एलसीएम वैल्यू क्या आएगा एक सौ बीस। तो ये हमने मान ली हमारी डिस्टेंस क्या है एक सौ बीस है। अब देखो चालीस की स्पीड से एक सौ बीस की दूरी तय करनी है, टाइम कितना लगेगा तीन आवर। इसी तरीके से तीस की स्पीड से आपको एक सौ बीस की जर्नी करनी है तो टाइम कितना लगेगा, 4 आवर। सिमिलरली 15, अ, स्पीड से आपको 120 की जर्नी, अ, ट्रैवल करनी है टोटल, तो आपको अब टाइम कितना लगेगा, तो आप बोलोगे 8 आवर। मतलब ये आपका जो 3, 4 और 8 है ये आपका क्या है, टाइम लग रहा है रिस्पेक्टिवली इस स्पीड के, ठीक है। अब देखो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, total distance travelled upon total time taken. Total distance travel कितना करा, तो भैया इसने भी 120 तय किया, यहाँ भी 120 तय हो रहा है, यहाँ भी 120 तय हो रहा है, ठीक है। तो 120 प्लस 120 प्लस 120, या इसको लिख सकते हो क्या, 120 इंटू 3 मल्टीप्लाई बाई 3। क्यों? क्योंकि 120 जो है 3 बार ट्रैवल हो रहा है, मतलब 3 बार लग रहा है, ठीक है। अब देखो total time taken, total time कितना हुआ है, तो भैया ये 15 आया कहाँ से, तो ये आपका 15 आया है। इसको क्या लिखोगे भाई, 3, यहाँ पे 3 आवर लग रहे हैं, यहाँ पे 4 आवर लग रहे हैं और यहाँ पे क्या लग रहा है, 8 आवर। तो 3 प्लस 4 प्लस 8 कर दोगे तो आपका क्या हो जाएगा, 15 हो जाएगा। इसको हमने सॉल्व किया है तो हमारा आंसर क्या आ गया है, 24 किलोमीटर पर आवर। क्या गया, 24 किलोमीटर पर आवर। आपकी क्या है, ये एवरेज स्पीड आ गई, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लो, इसको नोट डाउन कर लो, ये एवरेज स्पीड है, इसको नोट डाउन कर लो। फिर मैं आपको इसका एक फॉर्मूला होता है वो भी मैं बताती हूँ। चलो इसको मैं रब करती हूँ, ठीक है। अब देखो इसका एक फॉर्मूला होता है, ये आप याद कर लो फॉर्मूले, तो उससे हो जाते हैं, टाइम, टाइम कम कंज्यूम होता है। और क्योंकि यहाँ पे देखो आपको एलसीएम वगैरह फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो एलसीएम फाइंड आउट करने में थोड़ा टाइम लग सकता है। फॉर्मूला क्या होता है, देखो ये फॉर्मूला जो मैं अभी बता रही हूँ ये होता है कब, अगर आपका डिस्टेंस कांस्टेंट होगा तभी ये अप्लाई होगा। क्लियर ये चीज़? अगर आपको दो एवरेज स्पीड दे रखी हो, एक, एक ए, एक की स्पीड ए हो, एक की स्पीड बी हो, ये स्पीड दे रखी है, दो दे रखी है, तब आपका एवरेज स्पीड क्या हो जाएगा, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आप बोलोगे two A B, two into A into B, two A B upon A plus B. Clear ये चीज़? जब हमें दो स्पीड दे रखी होती है और हमारा क्या होता है, डिस्टेंस कांस्टेंट होता है। सेकंड, अगर आपकी तीन स्पीड दे रखी, जैसे इसके, अ, इस क्वेश्चन में दे रखा था, तो माना हमने स्पीड क्या है आपकी ए, बी और सी है, फिर हमारा एवरेज स्पीड क्या हो जाएगा, एवरेज स्पीड क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा three A B C upon A B plus B C plus C A. ये आपका एवरेज स्पीड का फॉर्मूला हो जाएगा। अगर आपका स्पीड दे रखा है 3 और आपसे पूछा एवरेज स्पीड बताओ, तो आपका ये फॉर्मूला हो जाएगा। इन दोनों केसेस में, इसमें और इसमें क्या होना चाहिए, आपका डिस्टेंस जो है आपकी जो डिस्टेंस है वो क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए। ये ध्यान में रखना, डिस्टेंस अगर कांस्टेंट नहीं है तो ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं होगा। फिर आपको जो मैंने पहले बता रखा था total distance travelled upon total time taken, उससे निकाल लेना आप, उससे हर एक फॉर्म, उस, उस फॉर्मूले से हर एक क्वेश्चन आपका, चाहे डिस्टेंस कांस्टेंट हो नहीं हो, उससे सब कुछ निकल जाएगा। और अगर आपको डिस्टेंस कांस्टेंट दे रखी है तो आप ये फॉर्मूला लगा लेना, इससे भी जल्दी निकल जाएगा। क्लियर ये चीज़? अब देखो इसको अप्लाई कर लो, अप्लाई कर लो। क्या था आपका एबीसी की वैल्यू क्या थी आपकी, देखो थ्री इंटू ए की क्या थी, चालीस, तीस, पंद्रह और अपॉन ए बी चालीस गुणे तीस बारह सौ प्लस तीस गुणे पंद्रह चार सौ पचास प्लस पंद्रह गुणे चालीस छः सौ, छः सौ। अब इसको सॉल्व कर दो, सॉल्व करोगे तो आप क्या आएगा, इसको मैं रब कर देती हूँ या फिर चलो इधर राइट साइड में लिख देती हूँ मैं। इसको आप सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, तो आपका ये आ जाएगा three into forty into thirty into fifteen और अपॉन में बारह सौ प्लस छः सौ अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ है कि नहीं, अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ पचास और, और ये चार मतलब बाईस सौ पचास आ जाएगा आपका। क्या आ जाएगा, बाईस सौ पचास आ जाएगा। इसको ऐड करोगे जीरो से जीरो, ये पंद्रह से पंद्रह टाइम्स में जाएगा। क्लियर ये चीज़? तीन से काट दो पाँच बार में जाएगा और ये पाँच से आठ बार में जाएगा और आठ इंटू थ्री बचा यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर आ गई आपकी क्या एवरेज स्पीड। क्लियर ये चीज़? यहाँ से भी आपका फॉर्मूले से भी देखो 24 किलोमीटर पर आवर आ गया। इसके पहले जो मैंने बताया था total distance travelled upon total time taken, वहां से भी आपका क्या आ गया, 24 किलोमीटर पर आवर आया था। मतलब सेटिस्फाइड कर रहा है, फॉर्मूला सही है। क्लियर है चीज़? देखो इस फॉर्मूले में ना आप रख करके अगर फ्रैक्शन या फिर बड़ी बड़ी वैल्यूज़ होती हैं तो आपको एलसीएम वगैरह नहीं अगर फाइंड आउट करने का टाइम है या फिर जो भी कुछ है तो आप इससे इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर ये चीज़? इसको मैं रब कर रही हूँ आपके सामने। अब सेकेंड क्वेश्चन जो भी आएगा आप उसको ट्राई करो, ठीक है। इसको मैं रब कर रही हूँ। ये फॉर्मूला याद कर लेना आप लोग, ये फॉर्मूला पूछता है कई कई एग्जाम्स में आप में डायरेक्ट ये एवरेज स्पीड का अगर दो दो दे रखा हो स्पीड या फिर तीन दे रखा हो तो आप इससे इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर ये चीज़? चलो आप दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करो। दूसरा क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है।
Seenu purchase a old bike for रुपये बारह हज़ार। If its cost after two year is रुपये this, then the rate of depreciation is. Seenu कोई है, ठीक है, पुरानी बाइक को खरीद रहा है बारह हज़ार रुपये में। If it's cost, और दो साल के बाद क्या हो रहा है, उस बाइक का प्राइस दे रखा है, तो आपसे पूछ रहा है कि किस रेट से वो डेप्रिशिएट हो रहा है, ठीक है। अब देखो बाइक था कितने का, बारह हज़ार का, भाई बारह हज़ार का बाइक था। अब हो क्या गया उस बाइक का दाम, अब बाइक का दाम क्या हो गया है, ग्यारह पाँच सौ चौबीस पॉइंट एट ज़ीरो रुपये, ठीक है। तो पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं तो नहीं लिखते हैं। पहले था बारह हज़ार रुपये, अब कितना हो गया है, ग्यारह पाँच दो चार, हाँ पॉइंट एट रुपये हो गया है। आपसे पूछ रहा है कमी हुई है, कम हुआ है, तो किस रेट से डेप्रिशिएट हुआ है, यही रेट आपको फाइंड आउट करना है। क्लियर ये चीज़? बारह हज़ार से इतना हुआ है तो आप अगर इसको ऐसे लिखोगे ग्यारह पाँच सौ चौबीस पॉइंट एट अपॉन बारह हज़ार, ठीक है, बारह हज़ार पॉइंट से ये हटाओगे पॉइंट तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। किससे काटोगे, चार से काटो, चार से देखो, चार तीन बारह, तीन चार, अब फिर चार से काटो, चार दूनी आठ, आठ चौके बत्तीस, आठ चौके बत्तीस, चार एकम चार, चार दूनी आठ। क्लियर ये चीज़? फिर चार से देखो कट रहा है, हाँ चार से फिर कट रहा है, ये पच्चीस चौके सौ और सेवेंटी फाइव, ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड हो गया। और ये एक चार से क्या कटेगा, सात चौके अट्ठाईस, चार दूनी आठ, ज़ीरो, चार तीन बारह। क्लियर ये चीज़? अब देखो किससे कट रहा है, सात आठ नौ, तीन, तीन से कट रहा है, ये तीन से कट रहा है, काट दो, तीन दूनी छः, एक सात, पच्चीस सौ यहाँ पे हो गया। और आपका ये क्या हो जाएगा, तीन दूनी छः, तीन चौके बारह, जीरो, हाँ ये आपका आ क्या गया, यहाँ से आपका क्या आ गया, तो आप बोलोगे चौबीस सौ एक अपॉन पच्चीस सौ, क्या हो गया पच्चीस सौ। अब देखो टाइम दे रहा है दो साल में, ठीक है, दो साल में डेप्रिशिएट हुआ है, तो आपको रेट फाइंड आउट करनी है। तो भाई दो साल में है तो इसका अंडर रूट ले लोगे, इसका क्या लोगे, अंडर रूट ले लोगे। अब देखो पच्चीस सौ किसका स्क्वायर होता है, तो आप बोलोगे पचास का स्क्वायर होता है पच्चीस सौ, और चौबीस सौ एक किसका स्क्वायर होता है, उनचास का होता है। किसका होता है, फोर्टी नाइन का स्क्वायर आप करोगे तो चौबीस सौ एक आपको मिलेगा। अगर देखो नहीं ये चीज़ पता है, नहीं याद है, तो आप एक चीज़ ध्यान से देखना, लास्ट में नाइन का स्क्वायर क्या होता है, नाइन का स्क्वायर क्या होता है, वन होता है। अब देखो ये वैल्यू क्या है आपकी, चौबीस सौ एक, पच्चीस सौ से क्या है, कम है। अगर पच्चीस सौ से ज़्यादा होती तो आप पचास से आगे की वैल्यूज देखते हैं कि किसके स्क्वायर में लास्ट में वन आ रहा। अब यहाँ पे पच्चीस सौ से कम है तो हम पचास से कम की वैल्यूज में देखेंगे किसके स्क्वायर में क्या आ रहा है, एक आ रहा है लास्ट में, तो भाई 49 के स्क्वायर में लास्ट में 9 है का स्क्वायर करोगे तो 1 आएगा, ठीक है। अब 50 से कम में 41 फिर एक आता, 41 बहुत दूर की वैल्यू हो जाती, उतना आप देखते ही नहीं, नियरेस्ट आ गया आपका क्या 49 अपॉन 50, मतलब पहले प्राइस उसका था 50 रुपया, अब हो गया है क्या 49 रुपये, ठीक है। डेप्रिसिएशन रेट कितने की कमी हुई है, 50 से 49 पे कितनी कमी हुई है, वन पी, वन की कमी हुई है, तो 1 की कमी 50 पे हुई है, तो आपका रेट आपका आएगा क्या, रेट क्या आ जाएगा 2%। भाई एक की कमी हुई है 50 पे हुई है, तो आपकी रेट ऑफ डिप्रिसिएशन क्या होगी 2%। क्लियर ये चीज़, इसको नोट डाउन कर लो। ये यहाँ पे हमने क्यों लिया है, अ, अंडर रूट, ये चीज़ क्लियर है आपको। देखो मान लो क्या अगर, अ, 2%, क्या 2% है यहाँ पे, भाई अगर मान लो क्वेश्चन में आपको कहता रेट आपको दे रखी होती और आपसे ये वैल्यूज पूछती, तो रेट दे रखा होता 2%, तो मतलब क्यों वैल्यू क्या हो रही है, डेप्रिशिएट हो रही है, तो डेप्रिशिएट 2% की फ्रैक्शन वैल्यू 1/50, मतलब 50 थी तो अब क्या हो गई 49 हो गई पहले साल में, ठीक है। पहले साल में कोई इसका यहाँ था प्राइस, तो फर्स्ट ईयर में उसका क्या हुआ 50 से 49 हो गया। फिर सेकेंड ईयर में क्या हुआ होगा, तब फिर क्या हुआ होगा 50 से 49 ही तो हुआ होगा। तो रेशियो सेम करने के लिए यहाँ पे खाली है नियरेस्ट 49 है 49 लिख दिया, ठीक है। सिमिलरली इधर पे खाली है नियरेस्ट 50 है तो 50 ले लिया। अब यहाँ पे क्या है 50 का स्क्वायर और यहाँ पे क्या 49 का स्क्वायर हो गया है। मतलब आपका अगर रेट दे रखा है, ठीक है, तो वैल्यू क्या हो रही है यहाँ पे, देखो स्क्वायर हो रही है ना, बट हमें यही स्क्वायर के बाद की वैल्यूज दे रखा है। देखो 12,000 और उसके बाद डेप्रिसिएशन के बाद 49 स्क्वायर की वैल्यू दे रखी थी दिस, तो हमने क्या किया है इसको काट पीट दिया जितना कट रहा था, ठीक है। फ्रै-, उसके बाद जो भी फ्रैक्शन हमारी बची उसका क्या किया, देखो यहाँ पे स्क्वायर किया था तो रेट हमें फाइंड आउट करना, मतलब हमें इससे उल्टा जाना पड़ेगा। तो अब हमें ये दे रखा है तो उसका हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। तो हमारा आया क्या 49/50। अब देखो एक घट रहा है, एक डेप्रिशिएट कर रहा है, किस पे वैल्यू पे, 50 के डेप्रिशिएट कर रहा है, रेट आपका क्या आएगा 2%। क्लियर ये चीज़, इसको नोट डाउन कर लो फट से। ये हमने, अ, अंडर रूट क्यों लिया, ये चीज़ क्लियर हुई आपको? चलो इसको नोट डाउन कर लो, इसको मैं अभी रब करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे फिर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया होगा, आप लोग फिर ट्राई करो उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करो। देखो क्या बोला नेक्स्ट क्वेश्चन, पढ़ो आप लोग।
क्वेश्चन में क्या बोला देखो, a godown is the form of a cuboid of dimension 60 metre, 40 metre, 30 metre. कोई क्यूबॉइड है उसका डायमेंशन दे रखा है, मतलब कोई गोडाउन है उसका डायमेंशन दे रखा है आपको। How many cuboidal boxes can be stored in it if the volume of one box is 0.8 metre cube. क्या दे रखा है देखो, क्यूबॉइड के फॉर्म का कोई गोडाउन है उसका आपको डायमेंशन दे रखा है 60 इंटू फोर्टी इंटू थर्टी, ठीक है। अब पूछ रहा है कोई एक 0.8 मीटर क्यूब का दे रखा है कोई एक वॉल्यूम किसी बॉक्स का, वॉल्यूम ऑफ बॉक्स दे रखा, पूछा है कि इसमें, इस क्यूबॉइड में कितने बॉक्सेस आ जाएँगे। मान लो, मान लो आप जिस कमरे में बैठे हो वो कमरा ले लो, ठीक है। आप पूछ क्या रहा है क्वेश्चन में, वो एक कमरा दे रखा है, मतलब एक क्यूबॉइड दे रखा है जिसकी आपकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट है, ठीक है। तो पू-, एक और एक एरिया दे रखा है, तो मान लो आपका कमरा है और उसमें कोई आपका बैग रखा हुआ है। अब पूछ रहा है कि उस कमरे में वो जो बैग है उसका एक वॉल्यूम दे रखा है, तो उसी वॉल्यूम के कितने और बैग्स उसमें ऑक्यूपाई होंगे, उसी वॉल्यूम के कितने बैग और ऑक्यूपाई होंगे। भैया, अ, बैग है तो कोई तो कोई वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रहा होगा, क्योंकि उसका कुछ लेंथ होगा, कुछ ब्रेथ होगा, कुछ हाइट होगी। तो उसी वॉल्यूम को, तो पूरे रूम के वॉल्यूम को कितने ऐसे बैग्स आ जाएँगे। एक बैग का आपका वॉल्यूम दे रखा है, अब उस रूम का आपको एरिया पूरा वॉल्यूम दे रखा है, तो एक बैग वो जो दे रखा है उसका वॉल्यूम, ऐसे ही कितने बैग आ जाएँगे उस रूम में, वही आपसे पूछा है। तो ये फाइंड आउट करने के लिए हमें पहले क्या पता होना चाहिए कि उस रूम का पूरा वॉल्यूम कितना है। तो उस रूम का वॉल्यूम कितना है पूरा, उसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट दे रखा है आपको, ठीक है। और आपसे कितने, अ, उसका बोल रखा है कि एक बॉक्स जो आपको रखना है उसका वॉल्यूम दे रखा है 0.8 मीटर क्यूब। पूछ रहा है कितने और बैग्स रखे जाएँगे, तो हमने मान लिया एक्स बैग रखे जाएँगे 0.8 मीटर क्यूब वो वॉल्यूम के। तो इसे कवर कितना करना है, तो 60 इंटू फोर्टी इंटू थर्टी इतना वॉल्यूम इसको क्या करना है, कवर करना है। तो आप क्या करोगे, इसको सॉल्व कर लो, यहाँ से x की वैल्यू फाइंड आउट कर लो, जो भी आपकी x की वैल्यू आएगी वही आपका क्या होगा, आंसर हो गया। पॉइंट हटाया आपने, जीरो कर दिया ऊपर, अब 4 से 1 0, 4 से कितने बार में, 2 बार में जाएगा या 5, ठीक है। अब फिर छः पच्चीस तीस और तीन त्रिका नौ, ठीक है। तो आपका क्या आ जाएगा, कितने आपके इस तरीके से, अ, बॉक्सेस रखे जाएँगे, तो आपके 90,000 बॉक्सेस जो है क्या हो जाएँगे, रख सकते हैं हम इस, इस वॉल्यूम के, ठीक है, इस क्यूबॉइड में। क्लियर ये चीज़, इसको नोट डाउन कर लो।
चलो नेक्स्ट पे आते हैं, इसको रब करती हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो आप लोग, आ गया होगा। देखो ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है उस टाइप का मे भी कुछ लोग आप लोगों में से जानते होंगे, पढ़ रखे होंगे जो मिक्सचर एलिगेशन, कुछ लोग होंगे बिल्कुल नए होंगे इस चीज़ से। तो जो एकदम ही नए हैं उनको मैं ये टॉपिक जब भी आएगा नेक्स्ट हमारा बेसिक में, बेसिक लेक्चर में, क्योंकि ये मिक्सचर एलिगेशन का है, ठीक है, एलिगेशन का है, तो ये एलिगेशन से आपसे आपसे ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो अभी मैं बता देती हूँ यहाँ पे, बाकी जब भी मैं अपना बेसिक का लेक्चर लूँगी वहाँ पे बिल्कुल चीज़ों को बताऊँगी कि क्या कैसे कहाँ से आया है। अभी मैं इसको एक सिंपल वे में बता दूंगी, बताने की पूरी कोशिश करूंगी कैसे क्या आया है, जिससे जो नए हो वो भी कर सकोगे। बाकी पूरा चीज़ जो है वो मैं अपने बेसिक के लेक्चर में बताऊंगी। क्लियर ये चीज़? चलो क्या कह रहा है देखो, how many kilograms of wheat costing रुपये एट पर K G must be mix with thirty six of thirty six K G of rice costing five point four zero K G so that twenty percent gain may be obtained by selling the mixture at seven point two zero रुपये पर के जी। क्लियर ये चीज़? अब दे रखो, क्या दे रखा है आपको, वीट दे रखा है, ठीक है, उसका कॉस्ट दे रखा है, वेराइटी है भाई दो वीट की, और उसका कॉस्ट दे रखा है दोनों वीट की वेराइटी का। देखो एक का कॉस्ट क्या है, एट रुपीज़ पर के जी है कॉस्ट, ये कॉस्ट प्राइस दे रखा है। क्लियर ये चीज़? और एक का कॉस्ट क्या है, तो आपका है five point four zero rupees पर के जी। अब देखो क्या कह रहा, बीस परसेंट गेन में बेच रहा है, कितने पे बेच रहा है भाई, बीस परसेंट गेन पे बेच रहा है, तो उसका बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई फाइव, ठीक है, तो बीस परसेंट गेन की फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई फाइव, तो मतलब आपका सेलिंग प्राइस क्या है, यहाँ से बोल सकते हो छः रुपये। भाई पाँच पे बीस परसेंट का गेन है तो आपका प्लस वन हो जाएगा, तो आपका सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, छः रुपया। अब लेकिन क्वेश्चन में क्या कह रहा है, सेल कितने में कर रहा है, सेवन पॉइंट टू रुपीज पर के जी, ये उसका क्या है क्वेश्चन में, सेलिंग प्राइस है। कितने मल्टीपल में है, वन पॉइंट टू, कितने के मल्टीपल में है, वन पॉइंट टू के मल्टीपल में। यहाँ पे आपको कॉस्ट प्राइस है, तो आपको जो है कितने कॉस्ट प्राइस में ओवरऑल उसका जो गेहूं है, वीट है, उसका कॉस्ट प्राइस ही तो फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो हमें यहाँ पे लेकिन दे क्या रखा है, सेलिंग प्राइस दे रखा है, तो हम यहाँ पहले क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस था कितना, पाँच, वो भी कि क्या आपका वो भी कित, कितने के मल्टीपल में होगा, वन पॉइंट टू के मल्टीपल में हो जाएगा। तो आपका कॉस्ट प्राइस आएगा यहाँ क्या, सिक्स रुपीज पर के जी आ जाएगा।
ठीक है। अब देखो आठ रुपए उसका एक वैरायटी थी वीट की जितना लिया था उसका आठ रुपए था, दूसरे का था फाइव पॉइंट फोर के जी। इन दोनों को कहीं ना कहीं कंबाइन किया है और फिर उसका कॉस्ट प्राइस क्या रहा, सिक्स रुपये पर केजी, ठीक है। ये एक तरीके की क्या होती है आपकी एवरेज वैल्यू होती है इन दोनों की, ठीक है। देखो अब कॉस्ट प्राइस, अब देखो जब दोनों को मिला दिया है तो क्या रहा आया उसका सिक्स रुपये पर केजी। क्लियर ये चीज़। अब देखो ये आठ है, ये फाइव पॉइंट फोर है और ये जो छः है आप यहाँ पे मिडल में लिखोगे, ठीक है। माइनस करो, माइनस करो बड़े में से छोटे की वैल्यू को, तो आठ में से सिक्स गया तो जो माइनस करोगे इधर वाले से वैल्यू से माइनस करोगे तो आप इसके नीचे लिखना। क्लियर ये चीज़। तो ये कितना आया, दो आएगा। अब जो है छः बड़ा है तो सिक्स में से फाइव पॉइंट फोर माइनस करोगे, सिक्स में से फाइव पॉइंट फोर माइनस करोगे तो आप क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, तो यहाँ पे आपका ये क्या आएगा, जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा, सॉरी हाँ जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा। क्लियर ये चीज़। इसको छः में से फाइव पॉइंट फोर माइनस किया, फिर यहाँ आपका क्या आया, जीरो पॉइंट सिक्स आया। आपको इसको इसके नीचे लिखना है और आपको एट और सिक्स में माइनस करोगे तो जो आएगा आपको ऑपोजिट वाले के नीचे लिखना है, ठीक है। अब देखो ये क्या है आपका, रेशियो में है, रेशियो में है तो यहाँ से पॉइंट हटाओगे आप, पॉइंट हटाओगे तो आपका ये हो क्या जाएगा, तो आप बोलोगे सिक्स इज टू ट्वेंटी हो जाएगा। दो से काट दो, तीन बार में कटेगा और दो से कितनी बार में कटेगा, दस बार में। तो ये आपका रेशियो हो गया। और ये जो रेशियो आया है ना, ये किस चीज़ का आया है, तो ये जो आपकी क्वांटिटी है, क्वांटिटी वीट की जो है ये उसका रेशियो आ गया है आपका, ठीक है। देखो कॉस्ट प्राइस दिया था और हम क्या निकाल लिए, क्वांटिटी का रेशियो। अच्छा हमें पता कैसे चलेगा किस चीज़ का रेशियो, सपोज आपको नहीं समझ में आ रहा कि किस चीज़ का रेशियो हम निकालें, एक चीज़ ध्यान से देखना, कॉस्ट प्राइस जो होती है आपकी क्या होती है, तो भाई रुपीज़ कोई चीज़ पर केजी, पर केजी, तो ये जो पर केजी ये क्या है, क्वांटिटी तो बता रहा है, तो जो भी बताएगा ये आपकी जो रेशियो ये आएगी उसकी क्या आएगी, तो ये क्वांटिटी का ही रेशियो आएगा। क्लियर ये चीज़। अब देखो ये पहली वैरायटी थी, ये जो पहला था और ये दूसरा था। अब आपको क्या दे रहा है, हाउ मेनी किलोग्राम आठ रुपए पर केजी का कितना हम किलोग्राम मिक्स करेंगे, छत्तीस केजी ऑफ फाइव पॉइंट फोर जीरो रुपये पर केजी। तो मतलब ये जो आपका फाइव पॉइंट फोर रुपये वाला दे रखा है कॉस्ट प्राइस, इसका आपको दे रखा क्वांटिटी कितना है, छत्तीस रुपये, छत्तीस के जी, कितना छत्तीस के जी। तो मतलब आपको दस, दस की वैल्यू क्या है, छत्तीस के जी, क्वेश्चन में क्या दे रखी है, दे रखी है, ठीक है। तो ये कितने के मल्टीपल में है, थ्री पॉइंट सिक्स के मल्टीपल में है। और हमें फाइंड आउट करना है कि एट रुपए वाला, एट रुपए पर केजी वाला कितने, आ, कितना वीट हम मिलाएंगे, ठीक है। तो इसका हमें क्वांटिटी फाइंड आउट करना है। तो ये भी आपका क्या होगा, ये भी आपका क्या होगा, थ्री पॉइंट सिक्स के मल्टीपल में हो जाएगा। तो छह त्रिके अट्ठारह और तीन त्रिका नौ एक दस, मतलब टेन पॉइंट एट के जी हम मिक्स करेंगे एट रुपये पर के जी वाला छत्तीस के जी में कितना five point five, five point four रुपये पर के जी वाले मिक्सचर में, मतलब मेरा ये क्वांटिटी कितना आ जाएगा यहाँ से टेन पॉइंट एट के जी आ जाएगी। क्लियर ये चीज़? इसको नोट डाउन कर लो। देखो ये मिक्सचर, ये जो एलिगेशन है ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है आपका। जैसे मैं बोलती हूँ ना परसेंटेज बेस है अर्थमेटिक का, परसेंटेज रेशियो, साथ ही साथ ये जो एलिगेशन है ये भी बहुत अच्छा कंसेप्ट है। ये भी आप अर्थमेटिक में बहुत सारे क्वेश्चंस आप इजीली अर्थमेटिक, ये एलिगेशन से सॉल्व कर सकते हो। देखो एलिगेशन आपका कहीं कहीं, सी I S I में भी यूज़ हो जाता है कभी कभी, बाकी अदर कई रेशियो में आपका यूज़ होता है ये, फिर आपका परसेंटेज में भी कई बार यूज़ हो जाता है। तो ये कंसेप्ट जो है क्या कैसे बाकी सारी चीज़ें, इसका बेस कहाँ से है क्या है, सब कुछ मैं आपको बाद में बताऊंगी अपने बेसिक के लेक्चर में। अभी ये प्रैक्टिस सेशन है तो सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। क्लियर ये चीज़? इसको मैं रब कर रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आ गया होगा आपके पास, वो सॉल्व करो आप लोग। देखो क्या क्या रहा है क्वेश्चन में, पढ़ो आप लोग, उसको सॉल्व करो फट से, आंसर बताओ। लाइक भी करते जाना वीडियो को। Find the compound ratio of the following four is to five and two is to nine. क्या दे रखा है? Four is to five and क्या टू इज टू नाइन। ठीक है, अब पूछ रहा आपसे क्या कंपाउंड रेशियो। कंपाउंड रेशियो क्या होता है आपका? कंपाउंड रेशियो इसको निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए क्या कि कंपाउंड रेशियो क्या होता है। कंपाउंड रेशियो देखो दो रेशियो दे रखी हो अगर ए और B, A is to B और सी इज टू डी, इनका कंपाउंड रेशियो हमेशा क्या होता है? A C is to B D. क्या होता है? A C is to B D. ये होता है आपका कंपाउंड रेशियो। दो रेशियो दे रखी है और अगर उनसे आपका कंपाउंड रेशियो पूछेगा तो आपका क्या होता है? ए इंटू सी और बी इंटू डी। ठीक है, इन दोनों का रेशियो ही होता है आपका कंपाउंड रेशियो। अब देखो आपसे पूछ रहा हूँ four is to five and two is to nine का कंपाउंड रेशियो, तो भाई फोर और टू को मल्टीप्लाई कर दो, क्या आएगा आपका एट, और इस टू बी और डी को मल्टीप्लाई कर दो तो फाइव इंटू नाइन क्या आ जाएगा फोर्टी फाइव। तो आपका ये जो रेशियो दे रखा है उसका कंपाउंड रेशियो क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे eight is to forty five आपका कंपाउंड रेशियो आ जाएगा। क्लियर है चीज? इसको नोट डाउन कर लो, इसको नोट डाउन कर लो, इसको मैं रब कर रही हूँ।
देखो ये छोटे छोटे चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, कब किस एग्जाम में किस क्वेश्चन में आ जाए आप नहीं पता, आप कह नहीं सकते, तो इसलिए छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, क्या होती हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप पे आ गया होगा, आप लोग उसको ट्राई करो। क्या बोला next question, When Kanna purchased 50 dozens banana for रुपए 1250, he incurred transportation charges of रुपए 250. He could not sell 5 dozen bananas as they were spoiled. He sold the remaining bananas at रुपए 35 for each dozen. ठीक है, what was his prof-, what was his profit और लॉस परसेंटेज? कोई बंदा है वो पचास परसेंट, अ, पचास दर्जन बनाना खरीदता है 1250 रुपए के, कितने? तो उसकी कॉस्ट प्राइस क्या है, 1250 रुपए प्लस 250 रुपया जो है क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन चार्ज करता है, उसको लगता है। तो भाई जो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज लगेगा वो भी उसका क्या हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस में इंक्लूड होगा। अगर आप मान लो आप दुकानदार हो और आप जाते हो केले खरीदने के लिए या जो भी कुछ खरीदने के लिए, उसका आपको, अ, प्राइस लगा 1250 रुपया प्लस आपके आने जाने का जो खर्चा लगा है दो, अ, 250, तो वो भी तो आपके कॉस्ट प्राइस में क्या होगा, इंक्लूड होगा ना। तो वही चीज़ करा है कॉस्ट प्राइस में ये 250 रुपये भी क्या हो जाएगा, इंक्लूड हो जाएगा। तो आपका कॉस्ट प्राइस टोटल आया कितना, 1500 रुपये। अब क्या कह रहा है, 5 दर-, अ, दर्जन जो है क्या होते हैं, स्पॉइल्ड हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो उसके पास बचे कितने, 45 दर्जन बचे, और जिनको वो क्या कर रहा है, 35 रुपये पर डजन के अकॉर्डिंग बेच रहा है। तो एक दर्जन का अगर पै-, 35 ले रहा है तो 45 दर्जन का क्या हो जाएगा, 45 गुणे 35 हो जाएगा। ये उसका क्या आ जाएगा, सेलिंग प्राइस आ जाएगा, ठीक है, ये उसका क्या आ जाएगा, सेलिंग प्राइस आ जाएगा। अब आप यहाँ से सेलिंग प्राइस आपको पता है, कॉस्ट प्राइस आपको पता है, प्रॉफिट या लॉस जो भी होगा ये आप क्या कर लोगे, फाइंड आउट कर लोगे ना। देख लो कैसे करोगे, 45 गुणे 30 कर लो, पाँच तीन पंद्रह, चार तीन बारह, एक तेरह सौ पचास और प्लस पंचम पच्चीस, पाँचों के बीस दो बाईस, दो सौ पच्चीस, आपका आएगा क्या ये पाँच पाँच छः सात तीन दो पाँच, पंद्रह सौ पचहत्तर। अब देखो कॉस्ट प्राइस थी 1500 रुपये, बेच रहा है, सेलिंग प्राइस क्या है 1575 रुपये में, प्रॉफिट है, प्रॉफिट है, ठीक है, प्रॉफिट है, क्लियर ये चीज़ प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, तो भाई 75 रुपये का प्रॉफिट हुआ है, किस पे हुआ है, 1500 पे, ठीक है, इंटू हंड्रेड का दो, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, 15 से 5 बार में कट जाएगा, तो आपका आया कितना प्रॉफिट, 5% का आपका प्रॉफिट आ गया। क्लियर ये चीज़, इसको नोट डाउन करो। ये चीज़ बस इसमें ध्यान देना कि जो ट्रांसपोर्टेशन आने जाने का खर्चा है वो भी हमारा क्या हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस में इंक्लूड होगा, ठीक है। इसको मैं रब कर रही हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आप पे आ गया होगा, आप उसको ट्राई करो।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, A and B can complete a piece of work in 30 days and 80 days, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। ए है, बी है, ए क्या कर रहा है 30 दिन में काम को कर रहा है और बी क्या कर रहा है उसी काम को 80 दिन में कर रहा है, काम सेम है, ठीक है। एंड वह पेड 480 रुपये collectively for the complete work, और कंप्लीट वर्क के लिए उसको क्या मिल रहा है, 480 रुपये मिल रहे हैं, ठीक है, ए और बी को। अब क्या कह रहा है, however they take the assistance of C and complete the work in 20 days. और अगर वो सी की सहायता लेते हैं तो कितने दिन में करते हैं, 20 दिन में। मतलब A plus B plus C, क्योंकि यहाँ पे सी की सहायता से वो 20 दिन लगा रहे हैं काम को करने में। क्लियर ये चीज़? अब क्या बोल रहा है, share of C, share of C मतलब इस रुपए में सी का शेयर कितना होगा। पहले क्या करो, यहाँ से ए बी और ये ए बी सी कितने दिन लगा रहे हैं यहाँ पे आ गया, तो आप यहाँ से टोटल वर्क फाइंड आउट कर लोगे। और हमें टोटल वर्क फाइंड आउट करने के बाद हमें क्या फाइंड आउट करने पड़ेगा, एफिशिएंसी फाइंड आउट करनी पड़ेगी। एफिशिएंसी क्यों फाइंड आउट करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो अमाउंट दे रखा है ये आपका डिवाइड होगा किसमें होगा, एफिशिएंसी के रेशियो में। पूछोगे एफिशिएंसी के रेशियो में क्यों, एग्जाम्पल के थ्रू समझो। मान लो कि आप कोई काम कराते हो, ठीक है, आपके यहाँ कोई दिहाड़ी पे काम होता है, दो मजदूर आते हैं और क्या होता है कि वो बोल जितना भी होता है 300 रुपये 400 रुपये पर डे के अकॉर्डिंग आप क्या करते हो उनको बुलाते हो, ठीक है। कोई बंदा है, सॉरी कोई बंदा है वो क्या करता है, उसकी एफिशिएंसी क्या है, मतलब वो एक दिन में सौ ईंटें ढो देता है। आपने जिस दो बंदों को बुलाया है तो एक बंदा क्या है सौ ईंटें ढो देता है एक दिन में, एक बंदा क्या है बीस ही ईंटें ढो ढो रहा है एक दिन में, ठीक है। अब क्या कर रहे हो, अगर आप उनको जो है उनकी एफिशिएंसी अभी देखो यहाँ पे क्या है डिफरेंट है, एक क्या है सौ ईंटें ढो रहा है और एक क्या है आपके बीस ईंटें या तीस ईंटें ढो रहा है, तो भाई एक की एफिशिएंसी ज़्यादा है, एक की एफिशिएंसी क्या है कम है। अब यहाँ पे जो ज़्यादा एफिशिएंसी वाला है वो क्या बोलेगा कि भाई मैं ज़्यादा ईंटा ढो रहा हूँ तो मेरे को क्या ज़्यादा अमाउंट मिलना चाहिए, क्यों? क्योंकि भाई अगर मैं ज़्यादा ईंटा कोई मैं ज़्यादा काम कर रहा हूँ एक दिन में तो मेरी एफिशिएंसी ज़्यादा है उससे, तो मेरे को क्या ज़्यादा अमाउंट मिलना चाहिए, ठीक है, नहीं तो वो भी काम कम नहीं कर देगा, उसको फिर क्या फ़ायदा अगर इक्वल डे पे इक्वल अगर उसको पेमेंट मिलेगी तो फिर क्या हो। इसीलिए हम कहते हैं कि जो पेमेंट होती है वो क्या अकॉर्डिंग टू एफिशिएंसी के कंट्रीब्यूट होती है। तो जैसे ही जिसकी एफिशिएंसी होगी इनकी एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग ही क्या होगी, इनकी पेमेंट इनको मिलेगी। क्लियर ये चीज़ की एफिशिएंसी हमने क्यों लिया, ये चीज़ क्लियर है ना आपको कि भाई जो आपके यहाँ बंदा मजदूर काम कर रहा है, एक बंदे की एफिशिएंसी ज़्यादा है मतलब सौ ईंटा ढो रहा है और एक बंदा तीस ही ईंटा ढो रहा है, तो आप इसको इक्वल कैसे दोगे? आप बोलोगे ना कि भाई जो सौ रुपये सौ ईंटा ढो रहा है उसको हम ज़्यादा अमाउंट देंगे और इस जो तीस ईंटा ढो रहा है उसको उसके अकॉर्डिंग एफिशिएंसी के कम अमाउंट मिलेगा। तो यहाँ पे एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग जो वेजेस होते हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। क्लियर ये चीज़? अब इसी तरीके से यहाँ पे देखो ए तीस दिन में काम कर रहा है, बी अस्सी दिन में काम कर रहा है और ए बी सी तीनों मिलकर के बीस दिन में काम को कर ले रहे हैं। यहाँ से हम क्या फाइंड आउट करेंगे? टोटल वर्क। टोटल वर्क निकालेंगे तभी तो हमारा जाके एफिशिएंसी निकलेगी। तो यहाँ पे हम टोटल वर्क निकाल लेंगे। टोटल वर्क होगा क्या आपका? 240, ठीक है, ये एक बार में 24 और ये 12 बार में जाएगा, ठीक है। अब ये आपका जो रिस्पेक्टिवली आया है 8, 3 और 12, ये आपका क्या आया है? Efficiency of A, efficiency of B और ये efficiency of A plus B plus C, ये तीनों की एफिशिएंसी का सम आया है। क्लियर ये चीज़? तो यहाँ से ए की एफिशिएंसी आ गई कितना? 8, बी की एफिशिएंसी आ गई आपकी 3 और यहाँ पे बोलोगे A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी है? 12, और यहाँ से ए प्लस बी की एफिशिएंसी ऐड करोगे तो कितनी है आपकी? 11 है। तो यहाँ की सी की एफिशिएंसी फिर आपकी क्या आ जाएगी? 1 आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से आपसे पूछ रहा है वेजेस, टोटल वेजेस दे रखा है 480, मतलब वेजेस को हम किसके अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं? एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग। तो ये आपके जो टोटल कितनी है 12, तो 12 की वैल्यूज आपके आपसे दे रखी है 480। फिर आपसे जिससे भी पूछे ए का, बी का, सी का कितना अमाउंट किसको पेड हुआ है, ये आप निकाल लोगे यहाँ से क्लियरली। या आपसे पूछा कितना है सी का, मतलब आपको एक की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो 12 की वैल्यू दे रखी है 480, तो आपकी एक की वैल्यू क्या होगी? 40। एक की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी? 40 हो जाएगी। क्लियर? मतलब सी को कितना अमाउंट मिलेगा? 40 अमाउंट मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ समझ में आया? ये चीज़ सी का है, सी का है। इसी तरीके से अगर आपसे पूछे ए का, आपसे पूछे ए का, तो आप बोलोगे 40 इंटू एट, और आपसे पूछे अगर बी का तो उसको क्या मिलेगा, तो आप बोलोगे 40 इंटू थ्री। क्लियर ये चीज़? ये सी का हो जाएगा, ये ए का हो जाएगा और ये बी का हो जाएगा रिस्पेक्टिवली। जिसका भी पूछेगा आपको आप निकाल लोगे यहाँ से। चलो इसको नोट डाउन कर लो। ये चीज़ें आपको पता है ना, ये एफिशिएंसीज होती हैं रिस्पेक्टिवली। ये टोटल वर्क हो गया और ए जो है 30 दिन में काम को करता है तो हर दिन कितना काम करेगा? हर दिन 8 काम करेगा, तब जा कर के कितना उसका 240 काम कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर ये चीज़? तो ये रिस्पेक्टिवली एफिशिएंसीज होती हैं आपकी। 30 into eight is equal to two forty, eighty into three is equal to two forty और 20 into twelve is equal to two forty. यहाँ से हमने निकाला है एफिशिएंसी, ठीक है।
चलो इसको मैं रब करती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अब। ये चीज़ बस इसमें ध्यान देना था कि आपको कि जो वेजेस होता है आपका, जो अमाउंट पेड होता है वो आपके इफिशियंसी के रेशियो में होता है। क्लियर? ये बस इसमें यही ध्यान देना था आपको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया होगा, आप लोग सॉल्व करो उसको। देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन में, find the compound interest for six years where P is equal to पंद्रह सौ रुपये। आपको प्रिंसिपल अमाउंट दे रखा है क्या, पंद्रह सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये। आपको रेट दे रखी है क्या, टेन परसेंट। आपको टाइम दे रखा है क्या, सिक्स ईयर। कंपाउंड इंटरेस्ट आपको क्या करना, फाइंड आउट करना। और बोल क्या रखा है, it is compounded every two year. क्या एवरी टू ईयर? देखो इसमें आपको ना लोग कहते हैं कि देखो बाई, अगर आपको हाफ ईयरली बोलता है तो आप टाइम को क्या कर दो, डबल कर दो और रेट को हाफ कर दो। तो ये हाफ क्यों कर रहे हैं, या क्वार्टर दे तो फिर फोर से डिवाइड कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ फोर से क्यों कर रहे हैं। अब यहाँ पे जैसे क्या बोला, कंपाउंडेड एवरी टू ईयर बोल रखा है, तो ये करते क्यों हैं हम, आप पहले ये चीज़ जानो तो आप इजीली कर लोगे कि क्या करना है, ठीक है। ये इस पर मत भागो कि सेम ही कह रखा है तो हाफ कर दे डायरेक्ट तो ये निकल जाएगा। क्यों करते हैं हम ये चीज़ समझो, फिर आप अपने आप जो है आपको चाहे सेम ही बोलेगा, क्वार्टरली बोलेगा, थ्री बाई एट बोलेगा, जो भी बोलेगा आप इसको ईजिली कर लोगे कैलकुलेट, ठीक है। अब यहाँ बोल रहा है कंपाउंडेड एवरी टू ईयर, ठीक है। आपसे क्या दे रखी है साइकिल, टाइम क्या है आपका छः साल है, टाइम क्या है आपका छः साल है। क्लियर ये चीज़, मतलब यहाँ पे one two three four five six, six है ईयर, ठीक है। टाइम यहाँ पे छः साल है। कंपाउंडेड कितना हो रहा है, हर दो साल पे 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 हो रहा है, ठीक है। हर दो साल पे क्या हो रहा है, कंपाउंडेड हो रहा है। क्लियर ये चीज़। तो आपकी दो साल पे हर हो रहा है तो कितनी साइकिल हुई, यहाँ पे कितनी साइकिल हुई, थ्री साइकिल बनी है आपकी। भाई थ्री साइकिल में ये कंप्लीट हो रहा है ना दो दो करके, तो आप टाइम कितना ले लोगे फिर, थ्री साइकिल हो रहा है तो टाइम कितना ले लोगे, तीन ईयर ले लोगे यहाँ से, ठीक है। अगर कंपाउंडेड हर दो साल पे होगा, यहाँ से टाइम फिर क्या ले लोगे, तीन ईयर लोगे। क्लियर ये चीज कहाँ से आई। अब देखो रेट क्या दे रखा है आपको, टेन परसेंट। रेट क्या दे रखी है, टेन परसेंट। भाई वन ईयर की आपको रेट दे रखी है टेन परसेंट। अब यहाँ पे कंपाउंडेड एवरी टू ईयर है तो आपको टू ईयर की फाइंड आउट करनी है, तो आप क्या कहोगे, ट्वेंटी परसेंट कहोगे। ट्वेंटी परसेंट यहाँ से रेट आ जाएगी। क्लियर ये चीज। इसको अब मैं रब कर रही हूँ, इसको मैं रब कर देती हूँ।
या फिर चलो इधर लिख देती हूँ मैं कि आपकी रेट नई, जो नई वाली आपकी रेट आई है, जो नई वाली आपकी रेट क्या आ गई आपकी ट्वेंटी परसेंट आ गई है, न्यू रेट आपकी है, ठीक है। और ये जो नया आपका टाइम आ गया है टी, वो क्या है, तीन ईयर कह लो या तीन साइकिल कह लो, ठीक है। मैं साइकिल बोलती हूँ क्यों, क्योंकि यहाँ पे ईयर आपका ये दे रखा है, तो ये मेरी तीन साइकिल में कंप्लीट हो रही है, इसलिए मैंने यहाँ पे तीन साइकिल लिया है, ओके। अब देखो इसको जिस भी आप चाहे ट्री मेथड से फॉलो कर लो या फिर सक्सेसिव से कर लो या जिससे आपका मन जो आपको अच्छा लगे आप उससे कर लो, ठीक है। मैं देखो क्या कर रही हूँ, twenty percent fraction value one by five, मतलब हर साल क्या हो रही है, पाँच से छः हो रही है, हर साल क्या हो रही है, पाँच से छः हो रही है, तीन साल है तो पंचम पच्चीस, एक सौ पच्चीस और छः का क्यूब दो सौ सोलह, ठीक है। ये आपका क्या है, अमाउंट है, आ, पहले प्रिंसिपल अमाउंट है, ये पी की वैल्यू, ये आपका क्या है, कंपाउंड होने के बाद ये पूरा टोटल अमाउंट हो गया है, ये आपका प्रिंसिपल होता है और ये आपका क्या होता है, अमाउंट होता है ना। अब आपसे पूछ क्या रहा है, सिंपल इंटरेस्ट, तो सिंपल इंटरेस्ट क्या हो गया, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल वैल्यू, तो आप माइनस करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, नाइन्टी वन ही आ जाएगा। डिफरेंस कितना का है, नाइन्टी वन का। अब आपको प्रिंसिपल वैल्यू मतलब एक सौ पच्चीस की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, क्या दे रखी है क्वेश्चन में, पंद्रह सौ रुपये, और आपसे इक्यानवे की वैल्यू पूछ रहा है, तो आपका क्या कहोगे, पंद्रह सौ अपॉन एक सौ पच्चीस इंटू नाइन्टी वन। अब काट लो, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पाँच से काट दो तीन पंद्रह, ठीक है। अब बारह चाहती हैं, बारह गुणे इक्यानवे, क्या करोगे, बारह कम बारह के दो हाथ में आए, बारह नवा एक सौ आठ, फिर एक हाथ में था तो एक सौ नौ, तो आपका ये क्या आ जाएगा, सिंपल सॉरी कंपाउंड इंटरेस्ट की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी, one zero nine two rupees. Clear ये चीज़? ये साइकिल क्यों ली है, रेट क्या चेंज हुआ, टाइम कहाँ से चेंज हुआ है, फिर हमने कैसे करा, ये चीज़ें क्लियर हुई आपको? चलो इसको नोट डाउन कर लो, इसको फट से नोट डाउन कर लो, फिर नेक्स्ट पे आते हैं। देखो इसीलिए मैं कह रही हूँ इन चीज़ों को रटो मत कि आ, इसको मल्टीप्लाई करेंगे या डिवाइड करेंगे, कब मल्टीप्लाई, तो आपको हर चीज़ में कितना रटोगे, ठीक है। ये चीज़ समझ लो कि ये लिखते कहाँ से, तीन साइकिल आई कहाँ से, तो हम रेट कहाँ से ले आए बीस परसेंट, डायरेक्ट आप क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हो भाई, आप समझ लो उसके बाद मल्टीप्लाई करो, फिर आपको कंफ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। चलो ये मैं रब कर रही हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया होगा, आप लोग उसको सॉल्व करो। नेक्स्ट क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करो, आंसर बताओ क्या आया, क्या कह रहा है क्वेश्चन में।
Vinay bought a flat for rupees four five zero thousand, ठीक है। He spent रुपये this on its painting and repairs, then he sold it for रुपये this, find his gain और लॉस परसेंटेज। ये भी चीज़ तो, ये तो आप इजीली कर कैलकुलेट कर लोगे, है कि नहीं। देखो क्या बोल रहा है, विनय है कोई बंदा, ठीक है, फ्लैट खरीदता है कितने का, चार लाख पचास हजार रुपए का, ठीक है, चार लाख पचास हजार रुपए का क्या करता है वो, फ्लैट खरीदता है। पेंटिंग डेंटिंग पे उसने खर्च किया कितना, दस हजार रुपये, दस हजार रुपये पेंटिंग डेंटिंग पे खर्च किया। तो भाई जो दस हज़ार खर्च करेगा वो विनय, उसके कॉस्ट प्राइस में ही तो ऐड करेगा। मान लो आपका कोई फ्लैट है, आप उसको किसी को खरीदे हो, ठीक है, और आपको उसको बेचना है, तो जो खरीदे हो अमाउंट वो प्लस आपको जो बेच, जो भी बंदा जिसको आप दे रहे हो वो पहले आपसे क्या पेंटिंग वगैरह ही तो करा देता है। तो पेंटिंग डेंटिंग अगर आप खुद अपने पैसे से कराओगे, ठीक है, तो जो पेंटिंग में उसको खर्च हो रहा है वो दस हज़ार हो रहा है, तो वो भी क्या आपके कॉस्ट प्राइस में ही ऐड होगा। तो आपका ये क्या आ जाएगा, four six zero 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 zero, ये आपका क्या आ जाएगा, कॉस्ट प्राइस, ठीक है। अब जो है बेच कितने में रहा है, बेच कितने में रहा है, तो four two five zero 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 zero, ठीक है। अब देखो आप कि क्या हो रहा है भाई, ज़्यादा में लगा उसको अमाउंट ज़्यादा लगा था और बेच कम में रहा है, तो क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है ना, कितने का लॉस हो रहा है, तो यहाँ पे तीन जीरो, दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ पे से पाँच में से दो गया तीन, तो उसको टोटल पैंतीस हज़ार रुपये का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो परसेंटेज पूछा है यहाँ से, ये तो क्लियर है कि लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है तो लॉस परसेंटेज बताओ। तो पैंतीस हज़ार रुपये लॉस कितने पे, चार लाख साठ हज़ार पे, ठीक है, इंटू हंड्रेड कर दो, डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो कटा, ये डबल ज़ीरो से ये डबल ज़ीरो कटा, दो से कितना ट्वेंटी थ्री और दो से दो एक दो सत्ते चौदह पंद्रह दो पच्चीस दस, मतलब आपका one seventy five upon twenty three आया। कितना आया, one seventy five upon twenty three. अब एक चीज़ ध्यान से देखो कि ये नियरेस्ट किसके हैं, किसके नियरेस्ट है ये, जो फ्रैक्शन वैल्यू। तो आप पहले इसको ट्वेंटी से भाग दो, वन सेवेंटी फाइव ट्वेंटी से भाग दो तो क्या आएगा, तो दो से काट दो, दो सत्ते चौदह, दो दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह। अगर मान लो ट्वेंटी इंटू एट करते हो तो एक सौ साठ आ जाता है, और ये एक सौ पचहत्तर के नियरेस्ट है तो एट और एट से इसको नहीं ले जाओगे, क्यों नहीं ले जाओगे, क्योंकि ये एट ट्वेंटी इंटू एट करोगे तो वन सिक्सटी आ जाएगा, और प्लस थ्री इंटू एट करोगे आठ थ्री के चौबीस, तो यहाँ पे चौबीस ऐड करोगे तो ये वन एट फोर, इससे ज़्यादा अमाउंट आ जाएगा, इसलिए आप एट टाइम्स में नहीं ले जाओगे, ठीक है। ये चीज़ आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। इसलिए हमने क्या किया, एट टाइम ना ले जाके सेवन टाइम पे ले गए हैं, तो ट्वेंटी थ्री इंटू सेवन क्या हो जाएगा आपका, तो ट्वेंटी थ्री इंटू सेवन पहले ट्वेंटी इंटू सेवन एक सौ चालीस, सात त्रिक इक्कीस, तो आपका क्या है, चार पाँच छः, वन सिक्सटी वन आ जाएगा। अब वन सिक्सटी वन में आप माइनस करोगे तो वन सेवेंटी फाइव में तो आपका बचेगा क्या, चार, और यहाँ से क्या बच जाएगा, वन, तो फोर्टीन आपका बच रहा है और ट्वेंटी थ्री, ठीक है। तो ये फिर कितने बार में जाएगा, ये कितने बार में जाएगा, अप्रॉक्स पॉइंट फाइव, ट्वेंटी इंटू पाँच दूनी दस, ठीक है, हंड्रेड प्लस पाँच पंद्रह, ठीक है, अप्रॉक्स पॉइंट फाइव में जाएगा। तो आपका लॉस परसेंटेज क्या आ जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। इसको आप कैलकुलेट कर लेना, ये अप्रॉक्सीमेशन में वैल्यू मतलब इस, इतनी ही आएगी, ठीक है। ये देख लेना आप लोग कैसे करते हैं, ये नियरेस्ट ले जा करके एक अप्रॉक्सीमेशन वैल्यू फाइंड आउट करते हैं कि हाँ हमारा सात आ गया तो सात के आसपास की ही वैल्यू है। अब इसको ऑप्शन से भी आप क्या कर सकते हो, एलिमिनेट कर सकते हो। क्लियर ये चीज़? या तो आप पूरा डिवाइड करो ट्वेंटी थ्री कैसे करते हो आप लोग, या तो पूरा ऐसे लिख करके डिवाइड करो, या फिर आपको पूरा एग्जैक्ट फाइंड आउट करने की तो ज़रूरत नहीं है, आपको चार, सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो लॉस एक ये चीज़ तो यहाँ से क्लियर हो गई कि लॉस ही है, तो एक लॉस है सेवन पॉइंट फाइव, एक प्रॉफिट है सेवन पॉइंट फाइव, तो प्रॉफिट वाला तो हट ही जाएगा, प्रॉफिट नहीं हो रहा है, लॉस हो रहा है। सेवन के अप्रॉक्सीमेशन में आपका यहाँ से आ गया कि सेवन के अप्रॉक्सीमेशन में है लॉस, तो आप डायरेक्ट सेवन पॉइंट फाइव लॉस वाला मार्क कर दोगे। क्यों? क्योंकि देखो नेक्स्ट ऑप्शन बाकी आपका क्या है, नेक्स्ट ऑप्शन आपका सिक्स दे रखा है, तो सिक्स से ऊपर ये सेवन में जा रहा है, ठीक है, तो आप सिक्स वाला नहीं लोगे। क्लियर ये चीज़ इसको नोट डाउन कर लो, और अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा तो आप डायरेक्ट डिवाइड कर देना, आप इससे सॉल्व कर देना, ठीक है। चलो इसको मैं रब करती हूँ। ये तो वैसे इजी क्वेश्चन था, लेकिन कैलकुलेशन भी आप लोग ना कैलकुलेशन पे भी ध्यान दिया करो कि कैलकुलेशन भी कैसे तेज कर सकते हैं, क्योंकि ये टाइम जो कंज्यूम होते हैं आपके क्वेश्चंस में ये बचाते हैं। अप्रॉक्सीमेशन वैल्यू फाइंड आउट कर करके इसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की कोशिश किया करो, क्योंकि देखो जो आपके ऑप्शंस होते हैं थोड़ा जो है दूर दूर होते हैं, एकदम पास में आपके नहीं देते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या कह रहा है, in a park there are rabbit and pigeons in the ratio four is to seven. If legs are counted the total number of legs is three hundred. Find the number of rabbits. Park में है आपके क्या, रैबिट और पिजन, क्या है रैबिट और पिजन मतलब खरगोश हैं आपके और कबूतर हैं, फोर इज टू सेवन के रेशियो में। टोटल नंबर ऑफ लेग्स क्या है, three hundred. Total number of legs क्या है, थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड। और ये रेशियो क्या दे रखा है आपको, फोर इज टू सेवन का, रैबिट और पिजन का रेशियो दे रखा है फोर इज टू सेवन का, और लेग्स है थ्री हंड्रेड। एक चीज़ बताओ, आपको पता है ना क्या रैबिट के कितने पैर होते हैं और पिजन के कितने पैर होते हैं? तो देखा होगा आपने खरगोश के कितने पैर होते हैं, चार पैर होते हैं, और कबूतर के कितने पैर होते हैं, दो पैर होते हैं, भाई होते हैं ना।
और ये इनके नंबर्स दे रखे हैं रैबिट और पिजन के। तो हम जानते हैं क्या, ये मान लेते हैं हम फोर एक्स है नंबर और ये सेवन एक्स है। क्लियर ये चीज़? हम जानते हैं क्या रैबिट के जो लेग होता है, लेग होता है वो रैबिट का कितना होता है, चार होता है, और पिजन का क्या होता है, दो होता है। ठीक है, ये तो पता है, क्लियर है ये चीज़। अब देखो फोर नंबर है, फोर एक्स नंबर है रैबिट के, और हर एक रैबिट के चार पैर होते हैं, तो टोटल रैबिट के कितने पैर काउंट होंगे, तो आप बोलोगे फोर एक्स इंटू फोर, ठीक है, और प्लस पिजन का नंबर दे रखा है सात एक्स है, ठीक है, और एक पिजन के दो पैर होंगे, तो टोटल नंबर ऑफ पिजन्स कितने, leg, total number of legs of pigeons, मतलब जो लेग्स है पिजन्स के वो टोटल कितने होंगे, तो आप बोलोगे seven x into two, seven x into two. अब जो है रैबिट और पिजन दोनों के लेग्स को मिलाते हैं तो टोटल लेग्स हमारा है कितना, थ्री हंड्रेड, ये इक्वल आ जाएगा। भाई ये आपका, ये आपका क्या है, रैबिट का लेग है और ये आपका पिजन का लेग है, दोनों मिला करके आपको क्वेश्चन में लेग दे रखा थ्री हंड्रेड, इक्वेट कर दिया आपने यहाँ से, आपका आंसर आ जाएगा। ये सोलह एक्स आ जाएगा और ये फोर्टीन एक्स आ जाएगा। ये थ्री हंड्रेड दे रखा है, मतलब आपको ये सोलह प्लस चौदह तीस एक्स की वैल्यू क्या है आपकी, थ्री हंड्रेड है, तो आपके एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, आपकी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, दस। ठीक है, अब यहाँ से आपसे या तो रैबिट पूछे या पिजन पूछे नंबर, कोई भी नंबर आप बता दोगे तो रैबिट का कितना नंबर होगा और पिजन का, तो भाई एक्स की वैल्यू क्या हमारी आई है, टेन आई है, तो रैबिट हमारा क्या हो जाएगा फोर्टी, ठीक है, और पिजन हमारा क्या हो जाएगा सेवेंटी। रैबिट हमारे चालीस थे और हमारे पिजन कितने थे, सत्तर। क्लियर ये चीज़, इसको नोट डाउन कर लो। इसको देखो, ये बस कॉमन सेंस का था सवाल कि हमारे रैबिट के चार पैर होते हैं और पिजन के दो पैर होते हैं, आपको इस पे सॉल्व करना था। ठीक है, इसको मैं रब कर रही हूँ। देखो ये सारे टॉपिक्स आपके क्वेश्चंस के आपके जो भी दे रखे हैं सारे टॉपिक से ही रिलेटेड हैं, जो आपके टॉपिक्स दे रखा है DFCCIL वगैरह में, उसी से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन है। टॉपिक से हट के मैं एक भी क्वेश्चन नहीं करा रही हूँ। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो दे रखा है करो। क्या बोल रहा है, in what ratio must water be mix with milk to gain twenty percent by selling the mixture at cost price. बोलो क्या होगा, गेन कितने का, twenty percent at cost price, twenty percent at cost price. पूछ रहा है कि किस मिक्स, किस रेशियो में हम मिक्स करेंगे किसको, वाटर और मिल्क को किस रेशियो में हम मिक्स करें कि हमें ट्वेंटी परसेंट का गेन हो जब हम कॉस्ट प्राइस पे उसको बेच रहे हों। क्लियर ये चीज़? देखो गेन कितने का बोला है, ट्वेंटी परसेंट, फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, वन बाई फाइव।
वन बाई फाइव, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट गेन किस पे, कॉस्ट प्राइस पे। तो आपका कॉस्ट प्राइस क्या रहा होगा, पाँच। अब देखो एक चीज़ बताओ मेरे को, पाँच रहा होगा कॉस्ट प्राइस, ठीक है, मतलब कॉस्ट प्राइस किसका, मिल्क का, मिल्क का ना, दूध है और पानी है, तो पानी तो वैसे भी आपका फ्री में अवेलेबल वैसे होता है, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा, पाँच रहा होगा। अब उसमें मिल्क कितना है, मिल्क कितना है, तो भाई cost price of, sorry water कितना है, तो कॉस्ट प्राइस ये कितना है, मिल्क है, मिल्क का दे रखा है कितना, पाँच रुपए। उस पर पूछ रहा है कि उसको गेन हो रहा है ट्वेंटी परसेंट का, इस कॉस्ट प्राइस पे गेन हो रहा है कितना, ट्वेंटी परसेंट का वन। तो ये जो वन जो गेन हो रहा है ये एक्स्ट्रा है, ये गेन हो रहा है मतलब एक्स्ट्रा हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोला उसको, कॉस्ट प्राइस पे बेचेगा, तो कॉस्ट प्राइस पे उसको जो गेन हो रहा है कितना हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट का। तो कॉस्ट प्राइस का ट्वेंटी परसेंट आप बोलोगे वन, और यही आपका एक्स्ट्रा अमाउंट है। तो ये जो एक्स्ट्रा अमाउंट है ये है क्या भाई, ये पानी मिला दिया है ना, इतना ही क्या इसने किया है, पानी मिला दिया है, एक वाटर मिला दिया, तब जाके उसको क्या हो रहा है, गेन हो रहा है ट्वेंटी परसेंट का। क्लियर ये चीज़? मतलब आप यहाँ से क्या कर सकते हो कि आपका वाटर क्या है, वाटर क्या है आपका वन है, और आपका मिल्क कितना है, आपका मिल्क कितना है, तो यहाँ पे पाँच मिल्क है, ठीक है। तो आप ये रेशियो आ जाएगा, ये आपका क्या आ जाएगा, रेशियो आ जाएगा वन इज टू फाइव, आपके वाटर और मिल्क का रेशियो आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी परसेंट गेन हो रहा है कॉस्ट प्राइस पे, तो कॉस्ट प्राइस आपका पाँच था, मतलब पाँच हमें जो है दूध का रुपए लगा हुआ है, ठीक है, लेकिन हमें गेन हो रहा है ट्वेंटी परसेंट का, तो पाँच पे ट्वेंटी परसेंट का गेन आपका वन, वन का गेन हो रहा है। तो आपका जो वाटर मिलाया होगा, आपका जो भी दूध आप लेते हो तो उसमें भाई कोई भी मतलब ग्वाला क्या पूरा शुद्ध प्योर दूध तो आपको देता नहीं है, पानी तो मिलाता ही होगा, और तो वही गेन करने के लिए उसने क्या किया है, वन जो है वाटर मिलाया है पाँच मिल्क में। क्लियर ये चीज़? तो ये वाटर और मिल्क का रेशियो आपका क्या आ जाएगा, वन इज टू फाइव। इसको नोट डाउन कर लो, इसको नोट डाउन कर लो। फिर आज का हम लोग लेक्चर जो यहीं पर एंड करते हैं, फिर बाकी हम लोग फिर आएंगे, फिर क्वेश्चंस करेंगे और वैरायटी के क्वेश्चन करेंगे। देखो ये जो DFCCIL आपके DMRC, ये PSUs वगैरह जो हैं, इनके बहुत ज़्यादा पेपर्स तो आपके आए नहीं है मार्केट में कि लाइक जैसे इन्होंने कि बहुत ज़्यादा कई बार क्वेश्चंस करा रखे हैं आपके DFCCIL के प्रीवियस ईयर। ऐसा तो है नहीं कि आपके कुछ ही पेपर हो चुके हैं, तो जितना हुआ उसका तो मैंने करा ही दिया था आपको प्रीवियस ईयर। बाकी ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर आ रखे हैं उन्हीं पे बेस्ड हम लोग ले रहे हैं, जिससे कि जो जिसकी उम्मीद है कि आपके पेपर में आ सकते हैं, ठीक है। और ये नहीं इसमें तो किसी न किसी क्वेश्चंस, ये जो क्वेश्चंस है किसी अदर एग्जाम्स में आ चुके हैं, ठीक है, इसलिए हमने वहाँ से उठाया है आपको, क्योंकि ये भाई एग्जाम में आ चुका है तो आपके इस एग्जाम से भी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि ये मैंने बहुत हाई फाई क्वेश्चन ले लिए हैं कि बिल्कुल आपसे लगे ही नहीं, ठीक है। तो हमें ऐसे क्वेश्चन सेलेक्ट करने कि आपसे जो लगे, और आपसे जो एग्जाम में एक्सपेक्टेड हो आने का, ये नहीं कि मैं आपको क्या करूँ कैट का क्वेश्चन उठा के इसमें दे दूँ कि चलो इसको सॉल्व करो, ये चीज़ें नहीं है, ठीक है। और ये चीज़ करना भी मत, डीमोटिवेट एकदम नहीं होना है। ऐसे क्वेश्चंस नहीं सॉल्व करने कि जो बहुत हाई फाई हो, आपके एग्जाम में नहीं आ सके, कोई इररिलेवेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको जो है इररिलेवेंट क्वेश्चन से बचना है, ठीक है। आपको क्या सिलेक्शन चाहिए, आपको महारत नहीं हासिल करनी है किसी चीज़ में कि हमें ये चीज़ आती है, आपको बस रिलेवेंट क्वेश्चंस पढ़ने हैं। और जो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चंस करा रहे हैं वो इतना सफिशियंट, अगर आप वो भी करके जाओगे तो भी इतना तो है कि आप 24 क्वेश्चंस आपके आते हैं, आप पक्का से पक्का 20 प्लस क्वेश्चन अगर आप सिर्फ ये सीरीज़ दे करके जाओगे और यहीं के कंसेप्ट सारे सीख के जाओगे तो 20 प्लस क्वेश्चन पक्का कर ले जाओगे, सिर्फ यहीं के कंसेप्ट अगर आप पढ़ के जाते हो। बाकी जो भी है वो आप पे थोड़ा लक पे भी डिपेंड करता है, लेकिन ये तो श्योरिटी है, ये हम दे रहे हैं कि आप 20 प्लस पक्का कर ले जाओगे। लेकिन हाँ, ये भी है कि पूरे कंसेप्ट जितने क्वेश्चंस मैं हर लेक्चर में बताती हूँ वो सारे क्वेश्चंस आपको फिंगर टिप पे सारे कंसेप्ट होने चाहिए, क्या कैसे करेंगे सब कुछ आपको आना चाहिए, तभी कर लोगे। तब अगर इतना कर लोगे तो कंसेप्ट से, इस कंसेप्ट से बाहर भी आपका नहीं आएगा, बहुत कम चांसेस हैं, ठीक है। चलो अब यहीं पर लेक्चर को एंड करते हैं, और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो जिससे कि सभी लोग आपका मतलब इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके, ठीक है। और हमें ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मोटिवेट करो, लाइक करो हमारे वीडियोस को। बाकी फिर कल हम लोग मिलते हैं, फिर कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखो। Bye bye, take care.